हेलो एवरीवन, स्वागत है आप लोगों का मेरे यूट्यूब चैनल LWD Job में। जैसे जैसे नए एडवर्टीजमेंट जारी किए जा रहे हैं TEACHERS VACANCY के, आप लोगों के लिए वीडियो बनाया जा रहा है ताकि लास्ट डेट से पहले आप लोग आवेदन कर सकें। नेवी स्कूल शिक्षक भर्ती से नया एडवर्टीजमेंट जारी कर दिया गया है। इसमें भी जो है निःशुल्क आवेदन आप कर सकते हैं। जैसे एयरफोर्स स्कूल में कोई फीस नहीं ली गई है। यहाँ पर जो है सब्जेक्ट काफ़ी हैं, सभी पोस्ट में लगभग सभी सब्जेक्ट आप लोगों को देखने को मिलेंगे। यदि आपका सब्जेक्ट है तो बिल्कुल लास्ट तक वीडियो देखें, कैसे आवेदन करना है, एप्लीकेशन फॉर्म कहाँ से डाउनलोड करना है, कैसे फिल करना है, सारा प्रोसेस आप लोगों को इस वीडियो में समझाया जाएगा। कोई एप्लीकेशन फ़ीस नहीं देनी है। जैसे एयरफोर्स स्कूल में 50 ईयर तक के कैंडिडेट आवेदन कर सकते हैं। नेवी स्कूल में भी जो है एज यही रहती है कि 50 साल तक के कैंडिडेट यहाँ आवेदन कर सकते हैं। आयु सीमा में छूट जो है वुमेन कैंडिडेट को, एक्स सर्विसमैन को, पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट को और जिन्होंने पहले से ही जो है इन स्कूलों में पढ़ाया है तो उनको भी जो है आयु में छूट दी जाती है। सैलरी तो काफ़ी अच्छी रहती ही है, जैसे एयरफोर्स स्कूल में रहती है इसी तरीके से नेवी स्कूल में रहती है। सभी राज्यों के कैंडिडेट बिल्कुल इसमें आवेदन कर सकते हैं। चलिए देख लेते हैं। सबसे पहले ऑफिशियल वेबसाइट पर जाएँगे। जैसा कि मैं आप लोगों को जितने भी जो है एडवर्टीजमेंट जारी होते हैं सबसे पहले ऑफिशियल वेबसाइट पर और उसके बाद जो है सब्जेक्ट दिखाती हूँ ताकि आप लोग जो है बिल्कुल सटीक जानकारी जो है यहाँ से ले। तो यहाँ पर आप लोगों को जो है दिखाई दे रहा होगा स्क्रीन पर कि application form for the post of vice principal, vice principal की पोस्ट के लिए एप्लीकेशन फॉर्म है। Vacancy for the post of vice principal, यहाँ पर नोटिफिकेशन चेक कर सकते हैं। उसके बाद जो है ad hoc vacancy for the post of TGT Hindi, तो ये जो है वो ओपन हो नहीं रहा है फिलहाल, अगर होता है तो बिल्कुल आप लोगों को बताया जाएगा। यहाँ पर जो वैकेंसी जिसमें सभी पोस्ट में सभी विषय हैं, तो यहाँ आपको दिखेगा टीचर एप्लीकेशन फॉर्म के आगे है vacancy for the teacher post A Y two thousand twenty five twenty six, ठीक है। तो हम इसे ही देखने वाले हैं, वैकेंसी फॉर टीचर पोस्ट को। एप्लीकेशन फॉर्म आप लोगों को मिल ही जाएगा, इसे पहले इस पर क्लिक करेंगे और एप्लीकेशन फॉर्म आप लोगों को डाउनलोड कर लेना है। उसके बाद जो है अपने जितने भी डॉक्यूमेंट हैं और एप्लीकेशन फॉर्म के साथ में दिए गए एड्रेस पर भेजना है। कोई एप्लीकेशन फ़ीस आपको नहीं देनी है। तो वाइस प्रिंसिपल के लिए जो एप्लीकेशन फॉर्म और नोटिफिकेशन, सबसे पहले इन्होंने जो है इतना बड़ा बड़ा जो है लिख दिया है, candidates are advise to read the instructions given below prior to filling up the form. Last date जो है इसमें 30 नवंबर 2024 है। ये वाइस प्रिंसिपल की पोस्ट है और उसका अलग से नोटिफिकेशन है, ठीक है। तो इसमें अगर किसी कैंडिडेट ने रेगुलर कोर्स किया है, मास्टर डिग्री 55% मार्क्स के साथ में, या फिर बैचलर डिग्री इन एजुकेशन में 50% मार्क्स के साथ में। इसमें तो अनुभव बिल्कुल मांगते हैं वाइस प्रिंसिपल की पोस्ट के लिए। आपके पास जो है computer application, MS office, data science in administration of the school, सारी जो है नॉलेज होनी चाहिए। हिंदी इंग्लिश बिल्कुल, इंग्लिश तो काफ़ी अच्छी होनी ही चाहिए। तीन साल जो है आपने कहीं पर भी ट्वेल्थ स्टैंडर्ड के जो स्कूल है उसमें पहले एडमिनिस्ट्रेटिव एक्सपीरियंस आपने लिया हो, ठीक है, या फिर आपने पाँच साल का जो है पीजीटी कोई भी सब्जेक्ट से टीचिंग एक्सपीरियंस आपने लिया हो किसी भी सीबीएसई स्कूल से, ज़रूरी नहीं है नेवी स्कूल से, किसी भी सीबीएसई स्कूल से। और भी कई ऑप्शन हैं, ये आप देख सकते हैं। इसमें जो उम्र है वो 35 से 50 वर्ष है। सैलरी तो क्वालिफिकेशन और एक्सपीरियंस के आधार पर जो है काफ़ी अधिक रहेगी, लगभग जो है सेवेंटी थाउजेंड, एटी थाउजेंड तक जो है वाइस प्रिंसिपल की सैलरी रहेगी। और रहने की सुविधा नहीं होगी इसमें। नेवी स्कूल जो है रेजिडेंशियल स्कूल नहीं है, जैसे कि सैनिक स्कूल जो है रेजिडेंशियल स्कूल रहता है और जिसमें सैलरी के साथ में आवास की सुविधा रहती है, बट इसमें नहीं होता है। अब कई कैंडिडेट पूछते हैं कि ये जो है आ, किसके अंतर्गत आता है, ये सेंट्रल गवर्नमेंट के अंतर्गत आता है या स्टेट गवर्नमेंट के अंतर्गत? तो ना तो ये सेंट्रल गवर्नमेंट के अंतर्गत ना ही स्टेट गवर्नमेंट के अंतर्गत। जैसे एयरफोर्स स्कूल है, नेवी स्कूल है, सैनिक स्कूल, इस तरीके से, ठीक है, इसी तरीके से है ये। ये किसी भी राज्य या फिर सेंट्रल के अंडर में काम नहीं करते हैं। लेकिन इनकी जो क्वालिफिकेशन, एज, सैलरी, जिसमें सैलरी काफ़ी अधिक रहती है इनकी, जैसे केंद्रीय विद्यालय की सैलरी जो है काफ़ी कम रहती है, लेकिन यहाँ पर ज़्यादा रहती है। तो जो भी इंटरेस्टेड कैंडिडेट होंगे, रजिस्टर पोस्ट या स्पीड पोस्ट आप लोगों को करना है। ये जो है एड्रेस यहाँ पर दिया गया है एनवलप के ऊपर, ये ज़रूर लिखेंगे application for the post of vice principal at NCS Mumbai, ठीक है। तीस नवंबर लास्ट डेट है। ये एप्लीकेशन फॉर्म आपको नीचे मिल जाएगा, आप नीचे आएंगे तो वाइस प्रिंसिपल की पोस्ट के लिए। तो जिनके पास जो है काफ़ी अनुभव रहता है, जिन्होंने मास्टर डिग्री किया हुआ है, बीएड किया हुआ है, तो वाइस प्रिंसिपल की पोस्ट के लिए आवेदन कर सकते हैं। अब हम देख लेते हैं दूसरा नोटिफिकेशन, जिसमें सभी पोस्ट हैं टीचिंग की। पोस्ट ग्रेजुएट टीचर्स में सब्जेक्ट देख लें पहले आप, commerce, history, political science, English, physics, chemistry, geography and Hindi. Eleven twelfth को पढ़ाने के लिए जो है मास्टर डिग्री आपके पास 55% मार्क्स के साथ में होना चाहिए। बीएड आपने किया हो जिसमें 50% मार्क्स तो आपके हों, और आप जिस भी सब्जेक्ट के लिए अप्लाई करना चाहेंगे पोस्ट ग्रेजुएट टीचर्स में, वो आपने जो है सीनियर सेकेंडरी या ग्रेजुएशन लेवल पर पढ़ा हो, ट्वेल्थ में या स्नातक में आपने पढ़ा होना ज़रूर चाहिए, ठीक है। और एक्सपीरियंस तो बिल्कुल नहीं मांग रहे हैं, लेकिन जिनके पास अनुभव है एक साल का, दो साल का, कहीं भी सीबीएसई स्कूल में पढ़ाने का, उनको प्रेफरेंस ज़रूर देंगे। बाकी जो है फ्रेशर बिल्कुल एलिजिबल है। टीजीटी के लिए जो है सोशल साइंस सब्जेक्ट है, इंग्लिश है, साइंस है, मैथ्स है, हिंदी, संस्कृत है, ये सब्जेक्ट हैं। इसमें जो है ग्रेजुएशन 55% मार्क्स के साथ में और बीएड 50% मार्क्स के साथ में। तो जैसे कि जो हमने देखा कि एयरफोर्स स्कूल में भी जो है जो ctet है वो कंपलसरी नहीं है, वैसे ही इसमें भी ctet जो है वो ज़रूरी नहीं है। Without ctet, without STET आप यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं, विदाउट अनुभव के भी आप यहाँ अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। जिन कैंडिडेट ने इन सब्जेक्ट में मास्टर डिग्री लिया हुआ है तो वो ट्रेंड ग्रेजुएट टीचर्स के लिए उनको प्रेफरेंस मिलेगी, ठीक है। जैसे कि किसी कैंडिडेट ने इंग्लिश में जो है एमए किया हुआ है तो इनको ले लिया जाएगा, ठीक है। जिन्होंने ग्रेजुएशन किया हुआ है, मास्टर डिग्री इंग्लिश से किया हुआ है, बीएड किया हुआ है, तो उनको ये बिल्कुल लेंगे। प्राइमरी टीचर्स की वैकेंसी है तो प्राइमरी टीचर्स के लिए जो है बैचलर डिग्री के साथ में डीएड वाले आवेदन कर सकते हैं, डीएलएड वाले आवेदन कर सकते हैं, इसमें बीएड वाले भी आवेदन कर सकते हैं, बैचलर ऑफ एजुकेशन। तो प्राइमरी टीचर्स में जो है बीएड, डीएलएड, दो साल का डिप्लोमा इन एलिमेंट्री एजुकेशन या चार साल का बैचलर ऑफ एलिमेंट्री एजुकेशन वाले अप्लाई कर सकते हैं। पीआरटी में सभी विषय आ जाएंगे जनरल के अंतर्गत तो, और साथ में जो है एक वो हिंदी टीचर की भी जो है इसमें वैकेंसी है। स्पोर्ट्स इंस्ट्रक्टर की जो वैकेंसी है सिक्स टू टेंथ स्टैंडर्ड के लिए, इसमें जो है ग्रेजुएशन आपकी फिजिकल एजुकेशन में हो और वीपीएड होना चाहिए। Activity art one to five teacher के लिए इसमें ग्रेजुएशन इन आर्ट आपकी होनी चाहिए और इसके इक्विवेलेंट डिग्री आपके पास होनी चाहिए एक्टिविटी आर्ट के लिए, ठीक है। पीआरटी के लिए ऐसे कैंडिडेट जिन्होंने पहले से ही सीबीएसई स्कूल में पढ़ाया है, प्री प्राइमरी लेवल पर या फिर प्राइमरी लेवल पर पढ़ाया है, एक साल भी अगर पढ़ाया है तो प्रेफरेंस इनको देंगे, प्राथमिकता इनको देंगे। लेकिन फ्रेशर जिन्होंने कहीं पर भी आज तक नहीं पढ़ाया, बिल्कुल सभी पोस्ट के लिए आवेदन कर सकते हैं अगर आप इसमें योग्य हैं तो। Age to be between twenty one to fifty year. मैंने आपको बताया कि जैसे एयरफोर्स स्कूल है, नेवी स्कूल है, इसमें पचास वर्ष तक के कैंडिडेट आवेदन कर सकते हैं। आयु सीमा में छूट जो है इसमें बिल्कुल रहती ही है। अभी जो है ये स्कूल जो है कहाँ है, तो एनसीएस नेवी चिल्ड्रन स्कूल ये मुंबई में है, मुंबई से वैकेंसी है। लास्ट डेट जो है वो सोलह नवंबर है। इसमें सिलेक्शन कैसे होगा, तो कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होगा इसमें, कंप्यूटर रिटन टेस्ट होगा इसमें सैटरडे सात दिसंबर 2024 को, न्यू नेवी नगर मुंबई। तो आपको मुंबई जो है वो जाना होगा रिटन टेस्ट के लिए। और इसमें सोलह नवंबर लास्ट डेट रहेगी आप लोगों के एप्लीकेशन फॉर्म पहुंचने की। ट्वेंटी सेवन नवंबर को जो है लिस्ट जारी करेंगे ये, शॉर्ट लिस्टेड जो भी कैंडिडेट को शॉर्ट लिस्टेड करेंगे ये कॉमन रिटन टेस्ट के लिए, तो वो अपलोडेड कर दिया जाएगा लिस्ट। सात दिसंबर को टेस्ट आपका रहेगा।
न्यू नेवी नगर, कोलाबा, मुंबई में। तेईस दिसंबर 2024 को लिस्ट निकाली जाएगी। जो भी कैंडिडेट पास आउट हो जाएँगे उनको इंटरव्यू के लिए उनकी लिस्ट जारी होगी, ठीक है। रिटन टेस्ट के लिए पीजीटी सात दिसंबर, स्पोर्ट इंस्ट्रक्टर एक्टिविटी टीचर सात दिसंबर, टीजीटी सात दिसंबर, पीआरटी सात दिसंबर। सात दिसंबर को ही होगा, लेकिन टाइमिंग जो है वो अलग अलग रहेगा। तो ऑफिशियल वेबसाइट का लिंक आप लोगों को शेयर कर दिया जाएगा। वीडियो के नीचे आप जो है थोड़ा सा नीचे आकर देखा करें, स्क्रॉल डाउन करें तो वहाँ पर आप लोगों को लिंक मिल जाएगा। तो बार बार जो भी कैंडिडेट आवेदन करेंगे तो उनको बार बार देखना ही होगा कि लिस्ट जो है वो जारी हुई है, ये डेट जो है वो नोट कर लेंगे और देख लेंगे। सैलरी की जो है कोई प्रॉब्लम नहीं होती है नेवी चिल्ड्रन स्कूल में और एयरफोर्स स्कूल में। सैलरी इन्होंने जो है यहाँ पर मेंशन नहीं की है, लेकिन आपने बहुत सारे जो है नोटिफिकेशन देखे होंगे जिस भी राज्य के नेवी चिल्ड्रन स्कूल से जारी होते हैं, सैलरी काफ़ी अच्छी इसमें दी जाती है, ठीक है, कोई प्रॉब्लम नहीं होती है। यहाँ पर जो है बाईस सौ बच्चे जो है वो पढ़ रहे हैं वन टू ट्वेल्थ क्लास तक के लिए, ठीक है। अब मैं आप लोगों को बता देती हूँ दोबारा से कि एक बार जो है ऑफिशियल वेबसाइट पर आपको आना है। ऑफिशियल वेबसाइट पर आएंगे नेवी चिल्ड्रन स्कूल और इसमें यहाँ पर एप्लीकेशन आपको दिखेगा, आपको चलता हुआ दिखेगा, तो वहाँ आप क्लिक कर लेंगे। पहले वाइस प्रिंसिपल के लिए है और उसके बाद जो है ad hoc vacancy for the post of TGT Hindi, ये तो ओपन हो ही नहीं रहा है, इसको कई बार मैंने ओपन करके देखा, नहीं हुआ। आगे जो है टीचर्स एप्लीकेशन फॉर्म है, तो इसको जो है आप इस पर क्लिक कर लेंगे और एप्लीकेशन फॉर्म आपको दिख जाएगा। ये एप्लीकेशन फॉर्म है, ठीक है। इसे आपको क्या करना है, डाउनलोड करना है, प्रिंट करना है, फिल कर लेना है। ये जितने भी लिस्ट ऑफ डॉक्यूमेंट हैं जो भी मांगे गए हैं, ये आपके पास अगर हैं तो इसमें यस यस यस, जैसे कि एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट नहीं है तो नो कर देंगे, ठीक है, इस तरीके से। और आपको दिए गए एड्रेस पर भेज देना है। एड्रेस मैंने आप लोगों को बता ही दिया है, ऑफिशियल वेबसाइट पर भी मिल जाएगा। एप्लीकेशन फॉर्म जहां से आप डाउनलोड करेंगे यहां पर भी आप लोगों को मिल जाएगा, ठीक है। ऑफिशियल वेबसाइट का लिंक भी यहाँ पर दिया हुआ है, यहाँ से भी आप नोट डाउन कर सकते हैं। तो कुछ कैंडिडेट थे जो कि कह रहे थे दिल्ली की जो है वैकेंसी आती है टीचर्स की या फिर मुंबई की आती है तो बताई जाए। मेरे चैनल पर आप लोगों को जितनी भी वैकेंसी जारी होंगी, चाहे वह गवर्नमेंट की हो, प्राइवेट हो या फिर ऐसे डिपार्टमेंट की वैकेंसी जो आप लोगों को पता ही नहीं चलती है, बिल्कुल आप लोगों को बताया जाएगा। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट वैकेंसी के साथ में। Thank you.